Hello Guys, एक बार फिर से Becoming A God By Teaching Six Sisters के पार्ट थर्टी में आप सभी का वेलकम। और दोस्तों मेरे गले के बुरी तरह एल लगे पड़े हैं इस समय, क्योंकि सर्दी के कारण मेरे मुंह से बड़ी मुश्किल से आवाज निकल रही है। तो अपने भाई का इस तरह का प्यार देखते हुए दोस्तों एक लाइक subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इसी के साथ चलते हैं आगे। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमको दिखाया जाता है अपने हीरो ये लाओ की वहाँ पे ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी जाती है, जिस कारण से कि ये लाओ की भी मेरी तरह बुरी तरह फट चुकी थी, उसकी आंखें बाहर आ गई थी। और तभी हमको पता चलता है ये लाओ के हाथ में एक एक टन के दो पत्थर पकड़ा दिए जाते हैं और उसको बोला जाता है कि इसको संभाल के रखो। ये लाओ वहाँ पे उस पत्थर को बड़े मुश्किल से पकड़े था। तभी वहाँ पे सिस्टर की तरफ देखते हुए कहता है, सिस्टर्स क्या मैं इसको यहाँ पे रख सकता हूँ? और दूसरे साइड में वो दोनों सिस्टर्स आपस में बहस कर रही थी। और तभी वहाँ पर सिक्स सिस्टर आगे की तरफ बढ़ते हुए कहती है, हमारे पास बर्बाद करने के लिए ज्यादा समय नहीं है, इसीलिए जितनी जल्दी हो सके उससे मिलने के लिए मुझे जल्द से जल्द नेदर वर्ल्ड में जाना होगा। सिक्स सिस्टर की बात सुनकर थर्ड सिस्टर वहाँ पे स्माइल करते हुए कहती है, अरे इतना घबरा क्यों रही हो, ये सब मुझ पे छोड़ दो। दूसरे साइड में जहाँ अपने हीरो ये लाओ की बुरी तरह से उन पत्थरों को उठाने के कारण फट चुकी थी, और जब वो अपनी सिस्टर को इस तरह से बिजी करते हुए देखता है और अपने आप को इग्नोर करते हुए देखता है तो वहाँ पे गुस्साते हुए कहता है, अरे बहरियों सुन लो, क्या मैं इसे उठाना बंद कर सकता हूँ? अपने भाई के ऐसी बात सुन के सिक्स सिस्टर वहाँ पे गुस्साते हुए कहती है, अगर तुम यहाँ पर जिंदा रहना चाहते हो तो अपनी बॉडी ट्रेनिंग को इसी तरह से करते रहो। थर्ड सिस्टर भी बोलती है, हम्म इसने बिल्कुल सही पकड़ा है, और अब से आपको एक पल के लिए भी स्पिरिचुअल क्यूआई का इस्तेमाल बंद नहीं करना चाहिए। अपने सिक्स सिस्टर की ऐसी बात सुन के ये लाओ वहाँ पे भुने हुए मुर्गे की तरह हो जाता है, इतनी बुरी उसकी लाल हो चुकी थी। और वहाँ पे वो खिसियाते हुए कहता है, नहीं मैं और नहीं कर सकता इस चीज को, इन दोनों चट्टान को इस तरह से उठाना मेरे लिए बहुत मुश्किल है, इससे अच्छा कि हम लोग चलते हुए आगे की तरफ निकलते हैं। जैसे ये लाओ ने वहां पे इस बारे में बोला होता है तभी अचानक से दोस्तों एक बीस्ट का पैर जमीन पे धम से पड़ता है और ये लाओ सामने की तरफ देखकर एकदम हैरान हो गया था। और तभी सिक्स सिस्टर वहां पे देखते हुए कहती हैं, हाँ तुमने सही कहा, हम लोग साथ में चलते हैं। और तभी हमको पता चलता है जो थर्ड सिस्टर थी उन्होंने फिर से अपने डोरेमोन बैग के अंदर से एक एंशिएंट जायंट बीस्ट को बाहर निकाल लिया था और इसका नाम रनिंग गोल्डन आर्मर पेंगोलियन होता है। सिक्स सिस्टर जब वहां पर गोल्डन आर्मर पेंगोलियन को देखती हैं तो बहुत ज्यादा खुश होके उस तरफ भागते हुए कहती हैं, <laughs> मैं बहुत समय से इसके ऊपर बैठना चाह रही थी, छोटे भाई तुम्हारे कारण मैं आज इस पर बैठ पाऊंगी, इसके लिए थैंक यू। सिक्स सिस्टर के ऐसे बदले बिहेव को देखते हुए ये लाओ के वहां पे पसीने आ जाते हैं, वो शॉक्ड हो जाता है। और इसी के साथ वो सारे लोग गोल्डन आर्मर पेंगोलियन के ऊपर बैठ के बड़ी स्पीड में उस जंगल से आगे की तरफ निकल के जा रहे थे। लेकिन तभी लेकिन फिर भी उसकी बहनों ने अपने हीरो येलाओ का बिल्कुल भी ट्रेनिंग का हाथ नहीं छोड़ा होता है। वो भारी पत्थर अभी भी अपना हीरो वहां पे पकड़े था, जिस चीज के कारण इरिटेट होते हुए वो कहता है, सिस्टर क्या तुम मुझे बता सकती हो कि मुझे युवान क्यूआई का इस्तेमाल लगातार क्यों करना चाहिए?
अपने हीरो की बात सुन के सिक्स सिस्टर उसको जवाब देती है, तुमने अभी तक नाइन राउंड टेरेन बॉडी को ही कल्टीवेट किया है, जिसको तुम बड़ी मुश्किल से इस दस साल में सीख पाए हो, और इतने ढेर सालों के सीखने के दौरान आपका युआन डेन टूटता रहा है, जिस कारण से कि आप युआन क्यूआई को एब्सॉर्ब नहीं कर पाते हैं और वो आपके मेरिडियन में फैलता है। नॉर्मल कल्टीवेटर अपने कल्टीवेशन को बढ़ाने के लिए युआन क्यूआई को युआन डैन के द्वारा कल्टीवेशन के थ्रू बढ़ाते हैं, लेकिन तुमने इसे 10 सालों से रिफाइन नहीं किया है और आपकी युआन क्यूआई धीरे धीरे जमा हो रही है, इसलिए आपका मेरिडियन ब्लॉक हो गया है। और अगर तुम्हारे पास नाइन राउंड टेरेन बॉडी का प्रोटेक्शन नहीं होता तो तुम बहुत पहले ही विस्फोट करके मर जाते। लेकिन कोई बात नहीं, कोई भी अपने मेरिडियन की लिमिट को नहीं जानता, इसलिए तुम्हें उन्हें कम करने के लिए केवल युआन क्यूआई का इस्तेमाल करना जारी रखना होगा। अपने सिस्टर की इस बात को सुनने के बाद कि वो विस्फोट होके खत्म हो जाता, वहाँ पर उसकी आंखें बिल्कुल फटी रह जाती, पसीने निकलने लगते हैं और वहाँ पे वो घबराते हुए कहता है, क्या ये क्या बोल रही हो बहन तुम, अब क्या करना चाहिए और क्या तुम मुझे बचा सकती हो? ये लाओ की थर्ड सिस्टर वहाँ पे सोचते हुए कहती है, हम्म, वैसे थोड़ा मुश्किल तो है, क्योंकि पूरी दुनिया में हमने सोचा कि केवल दुनिया का नंबर वन एल्केमिस्ट एम्परर पिल आपको बचा सकती है, लेकिन वो माउंटेन में रहती है और बहुत सालों से उसने बाहरी दुनिया के मामलों को नजरअंदाज कर दिया है। अपनी थर्ड सिस्टर की इस बात को सुनने के बाद जो येला होता है वहाँ पर बिलक बिलक के दोस्तों रोने लगता है और रोते हुए चिल्ला के कहता है, हाँ मैंने उसके बारे में सुना है, बहुत ढेर सारे किंग ने सिर्फ उसकी मेडिकल सलाह को पूछने के लिए बहुत सारी कोशिश की है, लेकिन फिर भी उनको सफलता नहीं मिली, तो मेरा काम कैसे होगा बहनों, मैं तो गयो, पक्की बात है इस बार गयो। इस तरह रोते हुए देखकर जो उसकी सिक्स सिस्टर होती है वहाँ पर सर पकड़े हुए कहती है, हाँ इस बात को तुमने सही कहा, लेकिन इस बार मामला कुछ अलग है क्योंकि वो भी तुम्हारी बहन है। और ये लाओ ने दोस्तों जैसे इस बारे में सुना होता है वहाँ पर उसको बहुत भयानक झटका लगता है और जो चट्टान को पकड़े हुए था वो तुरंत डिसबैलेंस होते हुए वहाँ पर छोड़ देता है। लेकिन तभी सिक्स सिस्टर उसके हाथ को पकड़ लेती है और वहाँ पे लटके हुए ये लाओ उससे कहता है, सिस्टर इस दुनिया में इतनी अच्छी चीजें कैसे हो सकती हैं? पिल एम्परर मेरी सिस्टर कैसे हो सकती है? सिक्स सिस्टर उसको संभालते हुए बताती है, वैसे इत्तेफाक से वो अभी भी आपकी फोर्थ सिस्टर है, मैंने उसे पहले ही मैसेज भेज दिया था और हमने नेदर वर्ल्ड केव में मिलने का वादा किया है। अपनी सिस्टर की बात सुनने के बाद ये लाओ वहाँ पे घबरा जाता है, उसके पसीने आ रहे थे और तभी घबराते हुए मन में कहता है, क्या मेरी सारी की सारी सिस्टर इतनी ज्यादा खूबसूरत और औसम है? सच में यार मेरे डैड तो बहुत ज्यादा ग्रेट इंसान है। ये लाओ को वहाँ पे घबराते हुए देखकर उसकी थर्ड सिस्टर उससे कहती है, अरे ये देखो तुम्हारा चट्टान तो नीचे गिर गया, चलो ठीक है सामने रुकती हूँ, दो हजार साल पुराना पेड़ का टुकड़ा काट लेती हूँ। थर्ड सिस्टर की बात सुन के सिक्स सिस्टर वहाँ पे खूब जोर से हंसते हुए कहती है, <laughs> हाँ ये तो बहुत बढ़िया आइडिया है। और दूसरे साइड में हमारा बेचारा लौंडा ये लाओ वहाँ पर इस बात को सुनने के बाद बहुत ज्यादा घबराते हुए चिल्ला के कहता है, अरे क्या तुम दोनों मेरी बहन हो या शैतान हो?
और इसी तरह से वो दोनों सिस्टर्स ये लाओ की मौज उड़ाते हुए धीरे धीरे करके नेदरलैंड केव की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं, जहां पर उसकी थर्ड सिस्टर ने जैसा कहा था 2000 साल पुराना पेड़ का एक टुकड़ा काट कर उसके ऊपर लदवा देते हैं। और उस जगह को देखकर अपना हीरो येलाओ अपनी सिस्टर से पूछता है, अरे यहाँ पर इतने ज्यादा सराउंडिंग और साथ ही इतना भयानक अंधकार क्यों है? उसकी बात सुनकर थर्ड सिस्टर उसको बताती है, अरे ये तो साफ दर्शाता है कि हम जल्दी नेदरवर्ल्ड केव पे पहुंचने वाले हैं। जैसे वो लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तभी अचानक से बहुत ढेर सारे रेड कलर के चमगादड़ वहां पर पंख फड़फड़ाते हुए सीधे उन लोगों की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं। उन चमगादड़ को देखते ही वहां पे जो थर्ड सिस्टर होती है सीरियस होते हुए कहती है, ये तो रेड टेल ब्लैक बैट है, ये नेदरवर्ल्ड केव में पाए जाने वाले यूनिक बीस्ट हैं, बहुत ज्यादा जहरीले होते हैं, यहाँ तक कि इनके छूने भर से इंसान सड़ने लगता है और मर जाता है। अपनी सिस्टर की ऐसी भयानक भरी बातें सुन के ये लाओ अपना कठोर मर्द वहाँ पे बहुत ज्यादा घबराते हुए कहता है, अरे मेरी बहन मुझे डराना बंद करो, वैसे हमें चिंता की कोई बात नहीं है क्योंकि मेरी सिस्टर यहाँ पर है। थर्ड सिस्टर उसकी बात सुन के वहाँ पे खूब मस्त पोज बनाते हुए कहती है, अरे तुम बिल्कुल सही हो उस जगह पे। और उसके ऐसा कहने के साथ में दोस्तों जो उसका गोल्डन आर्मर पंगोलियन था वो अचानक से उन लोग को जंप लगाते हुए आसमान में कर देता है और फिर वहां पर खूब स्पीड में पलटते हुए वो पंगोलियन अपने हीरो की दोनों सिस्टर और उसे वहां पर अपनी बॉडी के बीच में ले लेता है। और उसका ऐसा करने के साथ में जो उसका सॉफ्ट पार्ट होता है उनको वहां पे सेव करते हुए वहां पर वो बिल्कुल एक बाउंसिंग बॉल के तरीके वहां पर शेप बना लेता है और वहां पर घूमते हुए खूब स्पीड में उन बैट्स को घायल करते हुए उस जगह से आगे की तरफ बढ़ने लगता है। उन बैट्स को जैसे उड़ाते हुए पंगोलिन आगे बढ़ता है तभी वहां पर वैली के पास पहुंचने के साथ में ही पंगोलिन अपनी स्पीड को बहुत ज्यादा तेज कर लेता है। जहां पर आगे बढ़ते हुए थर्ड सिस्टर अपने हीरो से कहती है, मैं तुम्हें बस केव के एंटर तक ही ले जाऊंगी, फिर तुम्हें खुद पर भरोसा करना होगा। लेकिन दूसरे साइड अपने हीरो की हाल दिखाते हैं दोस्तों, जो पंगोलिन की बॉडी के अंदर घूमने के कारण उसका सर बुरी तरीके से चकरा जाता है और उसके लिए ये पहली बार था जिस कारण से कि वो वहां पर अपनी बॉडी को बिल्कुल कंट्रोल नहीं कर पाता। तभी वहां पर सिक्स सिस्टर उसकी मौज लेते हुए कहती है, अरे खुश हो जाओ, इस एक क्लास के सुपर मिशन में हम लोग नेदर वर्ल्ड केव में अंदर जाने वाले हैं, अपनी एल्डर फोर्थ सिस्टर के सामने खुद को शर्मिंदा मत करना। आप लोगों को वीडियो यहाँ तक पसंद आई है तो प्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करें, एक लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि अब आगे की स्टोरीज और ज्यादा मस्त होने वाली हैं, क्योंकि ये लाओ की एक और सिस्टर सामने आ गई है। और यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.